Hi everyone, this is Saurabh Thakur. और बहुत महीनों से, बहुत महीनों की मेहनत के बाद आज फाइनली, अभी कल ही आपके आंसर की आई है और आज फाइनली मैंने अपने हिस्ट्री ऑफ English Literature यानी कि BRITISH HISTORY के नोट्स तैयार कर लिए हैं, लॉन्च कर लिए हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, you will find the link for the notes of BRITISH HISTORY in the description and also in the comment pinned below. ठीक है जी, अब अगर मैं थोड़ा सा ये वीडियो बनाने का मेरा मकसद सिर्फ ये है कि मैं आपको थोड़ा सा बता दूं, जैसा मैं हमेशा बताता हूं, जैसे मैंने पहले भी अपने LITERARY THEORY के नोट्स में, CRITICISM के, CULTURAL STUDIES के आपको पूरा एक दिखाया था कि किस तरीके के नोट्स हैं, उसी तरीके से ये एक इंट्रोडक्टरी या फिर सैम्पल वीडियो मैं कहूँ तो मैं बना रहा हूँ। और मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि आज से पहले आपने मेरे लेक्चर्स देखे होंगे LITERARY THEORY पे, CRITICISM पे, ज़्यादातर लेक्चर उसी पे ही है। BRITISH HISTORY पे अभी तक मैंने कोई लेक्चर्स बनाए नहीं है, बहुत ही कम होंगे अगर होंगे भी। तो आज तक हमने जो कुछ भी देखा LITERARY THEORY में, हमने देखा कि LITERARY THEORY एक समझने वाली चीज़ है, जितने भी उसमें कॉन्सेप्ट्स हैं उनकी क्लैरिटी, उनको समझना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। उसी हिसाब से मैंने नोट्स भी तैयार किए थे कि मेजर राइटर्स होंगे यानी कि क्रिटिक्स होंगे या फिर थियरिस्ट होंगे, उनके कोई पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट्स होंगे, ठीक है, उन्हें समझना हमारे लिए बहुत बड़ा चैलेंज था और इम्पॉर्टेंट भी था। ठीक है, अब क्या है कि BRITISH HISTORY जो है, खासकर जब से एनटीए ने एग्ज़ाम लेना शुरू किया है, तो हमें देखने को मिला है कि BRITISH HISTORY में रट्टे वाला काम हो गया है। रट्टे वाले का मतलब है कि you have to study all the major works of major writers as well as the works of minor writers and also the minor works of the major writers. ठीक है, अब उसमें आपको क्रोनोलॉजी पूछ लेते हैं कि बताओ जी कौन सा वर्क पहले आया था, कौन सा बाद में आया था। उसी को मद्देनज़र रखते हुए मैंने आपके लिए MAJOR WORKS की जो लिस्ट थी वो भी लॉन्च की थी, जिसका लिंक आपको सारे डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक आपको मिल जाएंगे, जो भी आपने नोट्स लेने हैं। और बहुत ही कम प्राइस पे मेरी कोशिश रहती है हमेशा, जितनी मेरी मेहनत लगी उस हिसाब से मैं कम ही रखता हूँ प्राइस की ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को इसका फ़ायदा हो, है ना, इसीलिए। तो ये जो हमारा BRITISH HISTORY है, history of English Literature, old English period से लेकर लेट ट्वेंटियथ सेंचुरी तक, सेंचुरी तक मैंने कोशिश की है कि मैं इसको शॉर्टन करूं। अगर आप कोई बुक लेते हो तो छः सात सौ पेजेस की आपको बुक रहेगी रहेगी वो छः सात सौ पेजेस को पढ़ने में आप खुद ही बताया आपको कितना टाइम लगेगा, और उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी होगी जो आपके काम की नहीं होगी। ठीक है, तो मैंने कोशिश की है कि मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट राइटर्स और मोस्ट इंपॉर्टेंट जो चीज़ें, जो भी कंटेंट उसमें है, वही इसमें मैंने रखा है। बहुत कांट छटाई की है इसकी, ठीक है, और कुछ ऐड भी की है चीज़ें अपनी ओर से बीच में। वो आप जब नोट्स लेंगे, और आपने पहले भी मेरे नोट्स लिए हैं, आपको पता है मैं किस तरह के नोट्स बनाता हूँ। सिर्फ और सिर्फ ढाई सौ पेजेस में, only in two fifty pages you will find this particular PDF.
है ना। सिर्फ 250 पेजेस में आपकी history of English literature cover हो जाएगी, ठीक है। देखो, हमें स्मार्ट स्टडी करनी होती है, सब कुछ हम पढ़ नहीं सकते, पढ़, अगर पढ़ भी लेंगे तो सब कुछ याद नहीं रख सकते हैं, है ना। तो इसीलिए हमें ज़रूरी है कि हम वही पढ़े जिसके आने की संभावना सबसे ज़्यादा है, है ना। वैसे तो बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत लंबा है हिस्ट्री ऑफ English Literature, जितना पढ़ो उतना कम है। एक आग का दरिया है, डूब के जाना है, और अगर तैरना नहीं आता तो फिर डूब के जाओगे भी कहाँ, आप डूब के मर ही जाओगे, है ना। तो हमारी कोशिश ये रहती है, जो जितने भी यूट्यूबर्स हैं, मैं बाकियों की भी बात करूँ, हमारी कोशिश यही रहती है कि हम आपको तैरना सिखा पाए, क्योंकि दरिया तो आग का ही है, जाना तो तैर के ही है। तो अगर कोई आपको तैरना सिखाए तो आप आराम से तैर कर जा सकते हो, डूब के नहीं जाओगे, मरोगे नहीं। चलो अब मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए, a short history of English literature, ये, अ, पीडीएफ है from old English period to late twenty century by Dana Multitasker. About the author, ये मेरे बारे में आप पढ़ लेना, मैं अपने मुंह मियाँ मिट्ठू नहीं होना चाहता। और ये जो बाकी नोट्स के लिंक है यहाँ आपको मिल जाएंगे। इंपॉर्टेंट नोट भी मैंने इसमें दिया है आप लोगों के लिए, ठीक है। कंटेंट यहाँ पे देखिए, कंटेंट 14 चैप्टर्स है इसमें, ठीक है। ओल्ड इंग्लिश पीरियड से लेकर आप देख रहे हैं लेट ट्वेंटी सेंचुरी तक सारे चैप्टर्स इसमें इंक्लूडेड है, ठीक है, जितना भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। थोड़ा इसमें मैंने चार्ट्स भी है बीच में। बाकी नोट्स इस प्रकार के जैसे हमेशा रहते ही है, जैसे मेरे बाकी नोट्स भी है, जिन्होंने पहले भी पढ़े हैं उनको पता है कि किस प्रकार के नोट्स मेरे रहते हैं। मैं मेन चीज़ें जो है, जैसे ये मेजर, जैसे रॉबर्ट हेनरीसन है, तो इसके जो MAJOR WORKS हैं जो आपको पढ़ने ही पढ़ने हैं, याद रखने ही रखने हैं, उसको मैं बोल्ड में किया हुआ है, है ना। तो बोल्ड का मतलब है कि जो बोल्ड वाली चीज़ें उसको याद करना ही करना है। अगर कहीं पब्लिश्ड ईयर भी मैंने बोल्ड किया है तो इसका मतलब है कि आपको पब्लिश्ड ईयर भी पढ़ना है। और बीच में मैंने कुछ अपने नोट्स, अपनी ओर से कुछ कमेंट्स भी इसमें दिए हैं, है ना। तो आपको ऐसी ऐसी चीज़ें इसमें मिल जाएगी और सिर्फ 250 पेजेस की ये, अ, पीडीएफ है और आपको बहुत ही ज़्यादा ये फ़ायदा करने वाली है, आपका बहुत ही जल्दी से सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। जैसे बेन जॉनसन है, इसके ये, अ, जो जितने भी प्लेज हैं मैंने बोल्ड किए हैं, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे, है ना। तो बस मैंने आपको इतना ही दिखाना है, फिलहाल मैंने आपको इतना ही दिखाना है ना। ये सिर्फ एक डेमो है, सैंपल है, और मैंने आपको बता दिया कि BRITISH HISTORY हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है। लगभग लगभग मुझे ऐसा लगता है कि 40% के आसपास, 30-40% के आसपास आपका जो पेपर है वो BRITISH HISTORY से ही बनता है, 40%। और उसमें अब 100 में से अगर मैं कहूँ तो 40 क्वेश्चन तो होंगे ही होंगे, और 20-30 क्वेश्चन थियरी, क्रिटिसिज्म वगैरह के होते हैं, कुछ फालतू के क्वेश्चंस भी होते हैं, खैर वो हर बार नहीं आते, रिपीट नहीं होते। तो अगर आपको ये नोट्स लेने हैं तो you will find the link in the description, और ऑल्सो कमेंट सेक्शन में भी आपको इसका लिंक मिल जाएगा और बाकी नोट्स का भी आपको लिंक मिल जाएगा। अब ये सोचना बंद कर दो कि BRITISH HISTORY या फिर इंग्लिश सब्जेक्ट में NET या JRF निकालना बहुत बड़ी बात है। अब ये बात इतनी बड़ी नहीं है, क्योंकि मैंने अपने एक्सपीरियंस से 6 बार NET क्वालिफाई कर चुका हूँ। अब तो खैर जॉब लग गई तो NET देना मैंने बंद कर दिया। 6 बार NET क्वालिफाई कर चुका हूँ, है ना। एच पी सेट क्वालिफाई किया मैंने, 4th रैंक था उस टाइम। मैं आपको बता ये इसीलिए रहा हूँ ताकि आप मुझ पर ट्रस्ट कर पाएँ, है ना। ये ना सोचिए कि पता नहीं ये छपरी कौन है, है ना, पता नहीं क्या ये नोट्स बनाएगा, हम क्यों इसके नोट्स लें। खैर चलो, आपको आज तक मेरे नोट से फ़ायदा हुआ है तो आप इनको भी ले सकते हो, और अगर नहीं हुआ है फ़ायदा, अगर किसी ने नहीं लिए है तो इसको एक बार लेकर देखो, मज़ा आ जाएगा ज़िंदगी जीने का, ठीक है। तब तक के लिए खुश रहिए, आबाद रहिए, किसी की जान तो किसी की फरियाद रहिए। अब मैं सो जाता हूँ, बाय, गुड नाइट। और आंसर की आ चुकी है और कट ऑफ की वीडियो मैं बहुत जल्दी बनाने वाला हूँ, ठीक है, वेट करना, बाय।